आप सभी को मेरा प्रणाम। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। मित्रों, आज हम Evolvulus_nummularis convolvulaceae का ये प्लांट है। इसके सुंदर वाइट कलर के फूल आप देख पा रहे होंगे और इसके जो पत्र होते हैं साथियों, वो ऐसे लग रहे हैं जैसे कि मुस्क के कान होते हैं। मूसक के जिस प्रकार से कान होते हैं, इस प्रकार से इसके पत्र होते हैं और काफ़ी अच्छे इसके औषधीय गुण भी हैं और अच्छे ऑर्गेनिक कल्टीवेशन करने के लिए ये सहायक भी होता है। साथियों, ये नेचुरल इंसेक्टिसाइड और pesticide का कार्य करता है। आप इसके पत्र का पेस्ट बनाकर स्प्रे कर दीजिए, किसी भी प्रकार के इंसेक्ट को नहीं आने देता है। इंसेक्ट का रिपेलेंट का ये कार्य करता है, इंसेक्ट को भगाने में सहायक होता है। दूसरा मित्रों, ये नेचुरल pesticide का भी कार्य करता है। आप इसको क्या कर सकते हैं, इसी प्रकार से इसकी काढ़ा बनाकर आवश्यकता अनुसार जहाँ भी पेस्ट बहुत आपको परेशान करते हों वहाँ पे इसको स्प्रे कर दीजिए, या फिर चूहे के बिल अगर कहीं हैं तो वहाँ पर इसके पत्र को इकट्ठा करके इसको आप भर दीजिए, चूहा वहाँ से भाग जाता है। इसके साथ साथ इसका उपयोग मित्रों हम लोग मंडूक पर्णी की तरह ही करते हैं और कहीं-कहीं मंडूक पर्णी के साथ anantmool का इसके साथ कॉम्बिनेशन अगर बना देते हैं, योग अगर बनाते हैं तो ब्लड को प्यूरिफिकेशन का कार्य करता है और लीवर के free radical scavenging activity show करते हुए लीवर को डिटॉक्सीफाई करने का ये कार्य करता है। मेधा को बढ़ाने वाला होता है और Neurodegenerative डिसऑर्डर्स को ठीक करने वाला होता है। मित्रों, ये लैक्सेटिव का भी कार्य करता है। इसका आप सेवन भी कर सकते हैं और थोड़ी मात्रा में बनाकर इसका साग भी आप खा सकते हैं। अच्छा, ये कार्य करते हुए डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स को ठीक करते हुए अल्सर की समस्या को ठीक करता है और पेट में अगर कीड़े हो गए हों उनको भी बाहर निकाल देता है। टेप वर्म हो, चाहे राउंड वर्म्स हों या फ्लैट वर्म्स हों, सभी प्रकार के वर्म्स के लिए उनको बाहर निकालने के लिए कारगर होता है, इफ़ेक्टिव होता है। साथ ही वो घाव नहीं भरता है, वुंड हो गया हो, चोट लग गई हो, खिंचाव हो गया हो, ब्लड बह रहा हो, तो इसके पत्र को इसको आप साफ़ कर लीजिए और घाव पे लगा दीजिए। घाव भरने का भी ये कार्य करता है। snakebite या स्कॉर्पियन बाइट भी अगर कहीं हो गई हो, माना आप कहीं जंगल में गए हैं, आप रास्ते से कहीं निकल रहे हैं और इस तरह की अगर समस्या है, हॉस्पिटल काफ़ी दूर हैं, तो ऐसे में आप अपने प्राण रक्षा किस प्रकार से कर सकते हैं। आप इसको लीजिए और इसको जहाँ भी किसी इंसेक्ट ने या स्नेक ने या फिर स्कॉर्पियन बाइट कहीं हुआ है तो इसको आप घिस दीजिए, रगड़ दीजिए। आप देखेंगे कि ये नेचुरल antidote का कार्य करते हुए पेन की सेंसेशन को समाप्त करता है, साथ ही साथ उस विष को भी समन करते हुए हमें आसानी से हमारी प्राण रक्षा करता है। काफ़ी अच्छे इसके दुर्लभ उपयोग हैं, लेकिन जानकारी के न होने के कारण हम लोग इनको उपयोग में नहीं ला पाते हैं। गमले में भी आप इसको लगाएंगे तो बहुत सुंदर लगेगा। जिन व्यक्तियों को गार्डनिंग का शौक़ हो वो इसका ट्विग ले सकते हैं और इस यहाँ नीचे से इसको आप निकाल लेंगे तो आसानी से ये देखिए कि इसके अंदर स्प्राउट्स हो जाते हैं, रूट्स काफ़ी फैल जाते हैं, तो आप इसको निकाल के लगा दीजिए तो आसानी से फैल जाएगा। सुंदर सुंदर वाइट फूल भी आएंगे और आवश्यकता अनुसार आप इसको अपने स्वास्थ्य के लिए उपयोग में भी ला सकते हैं। नेचुरली ये Diabetes को कंट्रोल करने का भी कार्य करता है, पित्त का शमन करते हुए पित्त से जुड़े हुए और भी कई प्रकार के विकारों के शमन के लिए आप इसको उपयोग में ला सकते हैं। anantmool के साथ भी इसका अच्छा योग बताया गया है। साथियों, बदलते हुए मौसम में इम्यूनिटी कंप्रोमाइज़ हो ही जाती है। ऐसी अवस्था में भी इम्यूनिटी को बनाने के लिए आप पाँच मिलीलीटर इसका juice, इसके पत्र का juice निकालकर दिन में एक बार अगर सेवन करते हैं, अनीमिया भी नहीं होने देता है, हेमोग्लोबिन की कमी को पूरा करता है, इम्यूनिटी को बढ़ाने का कार्य करता है और बदलते हुए मौसम में जो डाइजेस्टिव कंप्लेंट्स हो जाते हैं उनको भी ठीक करने का कार्य करता है। मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स के लिए, arthritis की समस्या के लिए, इस प्रकार के रोगों के लिए भी आप इसके पत्र की पुलटिस बनाकर बांध सकते हैं, ड्रेसिंग कर सकते हैं और इसके juice का आप सेवन कर सकते हैं। प्रकृति के दिए हुए वरदान हैं, इनको आप अच्छे से संजोइए, इनको संभालिए, इनको संरक्षित कीजिए और अच्छे उपयोगों के लिए, शरीर के स्वास्थ्य के लिए उपयोग में लाइए। अब बारिश का मौसम आने वाला है और कीट पतंग, मक्खी, मच्छर काफ़ी बढ़ जाते हैं और मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया इस प्रकार के जो मॉस्किटो बाइट है बढ़ जाती है, जिसके कारण काफ़ी नए नए रोग उत्पन्न हो जाते हैं। तो उन सबको दूर करने के लिए आप इसको गमले में लगा सकते हैं। insect_repellent का कार्य करता है, मॉस्किटो रिपेलेंट का भी कार्य करता है और पाँच एम एल के करीब इसका आप अगर juice पीते हैं तो फीवर बिल्कुल भी नहीं होता है, बुखार नहीं होगा आपको। और इस प्रकार के insectbite से, मॉस्किटो बाइट से आपको सुरक्षा भी देगा और आपकी इम्यूनिटी को भी बनाए रखने में कार्य करता है। ये जो पैरासाइट जनित जो रोग होते हैं, insectbite जनित जो रोग होते हैं, किसी पेस्ट के कारण जो रोग होते हैं, उन सब में हमें जनरल बॉडी की इम्यूनिटी को बनाए रखना बहुत ज़रूरी होता है और इस प्लांट के सेवन से आप जनरल बॉडी इम्यूनिटी को बनाए रख सकते हैं। इन्हीं बातों के साथ, इन्हीं मंगल कामनाओं के साथ कल सुबह फिर साढ़े छः बजे मिलेंगे एक नए प्लांट के साथ। और अधिक जानकारी के लिए आप हमें कमेंट्स कर, कर सकते हैं और ईमेल के माध्यम से भी आप अपनी क्वेरीज हमें सेंड कर सकते हैं। आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।